नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपके साथ हैंगिंग बास्केट में लगने वाले कुछ परमानेंट प्लांट शेयर कर रही हूँ। तो चलिए मैं बताती हूँ कि ये कौन कौन से परमानेंट प्लांट हैं जो हैंगिंग बास्केट में सालों साल चलते रहते हैं और बहुत खूबसूरत लगते हैं। वैसे तो आप हैंगिंग बास्केट में कोई भी पौधा लगा सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि मतलब यही पौधे लगाने हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। लेकिन क्या है कि हैंगिंग बास्केट में अक्सर हम वैसे पौधे लगाते हैं जो मतलब नीचे की ओर हैंग करते हैं तो वो काफ़ी खूबसूरत से लगते हैं। तो ये जो फन है, ये भी हैंगिंग बास्केट में मतलब परमानेंट रहता है और इसकी ये जो यहाँ पे आपको ये बल्ब्स दिख रहे होंगे, लहसुन जैसी कलियाँ, इससे ये प्लांट होता है। तो ये परमानेंट रहता है मतलब पूरे साल रहता है, हरा भरा मतलब और अब तो जैसे गर्मी आ रही है तो आँखों को काफ़ी सुकून देता है। और जेट के बारे में तो आपको मालूम ही है कि जेट बहुत हार्डी प्लांट होता है और छोटी सी कटिंग से बहुत आराम से हो जाता है और परमानेंट प्लांट है। और अब इसकी देखो ये नई नई पत्तियाँ आनी शुरू हो गई हैं, न्यू ग्रोथ शुरू हो गई है इसकी। और इसी तरह स्पाइडर प्लांट है, स्पाइडर प्लांट भी सालों साल ऐसे ही बना रहता है हमारे गार्डन में। और ये इसके जो बेबी निकल रहे हैं, इनसे भी बहुत आराम से हो जाता है और आप इसे डिवाइड कर कर भी लगा सकते हैं। इसी तरह वैंडरिंग जीव है, वैंडरिंग जीव में भी बहुत वैरायटी आती है। मैंने अपनी वैंडरिंग जीव को पूरा यहाँ से हटा दिया था, अब इसकी मतलब ग्रोथ शुरू हो रही है। तो जो वैंडरिंग जीव है वो भी हैंगिंग बास्केट का परमानेंट प्लांट है और अब इसकी भी ग्रोथ शुरू हो रही है। तो आप इसे छोटी सी कटिंग से, एक दो इंच की कटिंग से लगा सकते हो। और इसी तरह बेबी टीयर्स है, बेबी टीयर्स की कंडीशन आपको अभी ठीक नहीं लग रही होगी, लेकिन अब इसका भी ग्रोथ का पीरियड शुरू हो गया है। शायद इसमें क्योंकि ये हैंग कर रखे हैं तो शायद थोड़ा पानी भी नहीं डाला है मैंने, मुझे ऐसा लग रहा है। तो ये भी बहुत छोटी सी कटिंग से, आ, कटिंग क्या, अगर इसकी कोई पत्ती भी कहीं गिर जाती है ना, चाहे ये मतलब बेबी टीयर्स हो चाहे वैंडरिंग जियो है, तो ये वहीं पे ही होने लग जाते हैं। तो ये परमानेंट प्लांट है हैंगिंग बास्केट के, आप इनको छोटी छोटी कटिंग से बहुत आराम से लगा सकते हो। देखो कितने खूबसूरत लग रहे हैं और पूरा मतलब हैंगिंग्स भर रखा है इन्होंने। और ये जो मतलब वैंडरिंग जियो है, कुछ दिनों बाद तो मतलब पूरा ही बास्केट को भर लेगा। और सकलेंट तो खैर होते ही हैं ये। और यहाँ पे ये इसको भी मैंने पूरा हार्ड प्रून कर दिया है, पर्पल क्रीम, ये पर्पल क्रीपिंग इंच को, ये भी पूरा मतलब इसने पूरा भर लिया था, लेकिन ये सूख गया था ना तो मैंने इसलिए हटा दिया। अब इसकी ग्रोथ होगी तो इसको भी आप छोटी सी कटिंग से लगा सकते हो। ये परमानेंट प्लांट है, मैंने इसे जानबूझ के हटाया है ताकि अब इसकी जो नई नई पत्तियाँ आएंगी वो काफ़ी खूबसूरत सी लगेंगी। और यहाँ पे वैसे तो मतलब जाली बीन्स वगैरह ये सब इनको भी आप लगा सकते हो। मैंने कहा वैसे तो मतलब कोई भी पौधे लगा सकते हैं। और एक ये भी सकलेंट है जिसकी अब ये ग्रोथ शुरू हो रही है। तो ये देखो कितना खूबसूरत है, मतलब ऐसा लगता है मतलब जैसे कमल काफ़ी ऊंचाई में हो गया है ना ये, तो मैं इसलिए आपको दिखा नहीं पा रही हूँ। तो भी परमानेंट है, थोड़ा मतलब सर्दियों में डोरमेंसी में जाता है लेकिन मरता नहीं है, ठीक ठाक रहता है। तो यहाँ पे ये मेरी पर्पल क्रीपिंग इंच की जो बास्केट है यहाँ पे ये लगी हुई है, तो इनको नहीं हटाया मैंने, बस इनको भी चेंज करना है, कुछ दिन में चेंज करूँगी। तो ये पर्पल क्रीपिंग इंच भी परमानेंट है। और जाली बीन्स तो आपने मेरी देखी होंगी हमेशा कि मतलब ये हमेशा ही ऐसे रहती हैं। इसी तरह ये पर्पल हार्ट है, इसको भी आप छोटी सी कटिंग से लगा सकते हो और इसमें देखो क्रिपिंग इंच ये गिरा होगा तो ये अपने आप ही हो गया है। इसका भी अब ग्रोथ का पीरियड है और ये भी छोटी सी कटिंग से बहुत आराम से हो जाता है। मैंने ये सारा हटा दिया है, इसलिए आपको थोड़ा ऐसे लग रहा होगा। अब कुछ दिनों में ये ना बहुत लंबे लंबा होके इस तरह से लटक जाता है। इसके तो मतलब कुछ टहनियाँ तो खुद ही टूट जाती हैं। देखो, इसके ये यहाँ से ये टूट गया था तो मैंने इसको आ, ये मतलब रस्सी ला के खुद ही इस तरह से लगा के ऐसे ये काफ़ी मज़बूत भी रहता है। और यहाँ पे मतलब ये आप इसको ये जो सिल्वर वाला प्लांट है ये भी कभी मरता नहीं है और छोटी सी कटिंग से हो जाता है और इसकी भी पत्ती कहीं गिर जाए तो ये अपने आप ही ग्रो होने लग जाता है। तो देखो मतलब बहुत ही खूबसूरत लगता है इसमें फूल तो बहुत ही सुंदर आते हैं और आप इसकी पत्तियों की बनावट देख लो, छोटी सी पत्ती से बहुत आराम से हो जाता है। देखो कैसे जाले जाले से बने हुए, कितना खूबसूरत सा लग रहा है। परमानेंट प्लांट है, अब इसके ग्रोथ का टाइम है लेकिन ये सर्दियों में भी मरता नहीं है। कोई भी पौधा सर्दियों में ख़राब नहीं होता है। और ये है मेरे क्रिपिंग चार्ली। क्रिपिंग चार्ली का भी देखो मतलब ये बास्केट कैसे हो गया। मैंने इनको सबको क्या किया था, इनमें गोबर की खाद डाली थी, इनको चेंज किया था। मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी किया था कि मतलब ये उस टाइम पे तो क्या, जब मैंने इनको मतलब इनकी मिट्टी वगैरह चेंज करी ना तो दूसरे दिन ही नेवले ने सबको पलट दिया था, सबको हटा दिया था। यहाँ इसी तरह मेरे टैंगल हार्ट है, टैंगल हार्ट को भी पूरा <laughs> निकाल दिया था नेवले ने। वो तो देखो यहाँ सब गिरे पड़े हैं ये, तो वो मैंने ऐसे रखा। अब थोड़ा थोड़ा ये ठीक ठाक होने लगे हैं। टैंगल हार्ट भी परमानेंट है। आप, मैंने आपको बताया था वीडियो में भी, कुछ दिन पहले वीडियो डाली थी कितनी लंबी थी मेरी टैंगल हार्ट। इसकी मैंने कटिंग्स भी लगा रखी है और जगह, अगर ये मतलब नहीं भी होगा तो मैं वहाँ से इसकी कटिंग उखाड़ के और मतलब यहाँ इधर इसमें शिफ्ट कर दूँगी। अगर नेवला ख़राब नहीं करता तो मेरा पौधा ये वाला भी ठीक ठाक हो जाता, अच्छे से हो जाता। इसकी भी छोटी सी कटिंग से, एक दो इंच की कटिंग से आप मतलब बहुत अच्छी हैंगिंग बास्केट तैयार कर सकते हो। इस तरह ये सकलेंट्स है, देखो मैं ये वही सकलेंट्स है जिसको मैंने ऐसे ही फेंक दिया था। कितने महीने हो गए इसकी इतनी इतनी लंबी लंबी रूट्स की वजह से ये अभी तक मतलब यहाँ पे इस पॉट में बना हुआ है। इसे मैंने लगाया नहीं है, ऐसे ही रख दिया था। तो यहाँ देखो कितना हेल्दी है ये। और यहाँ पे मैं अपने उसके स्पाइडर प्लांट मैंने आपको बताया था, ये इसको मैंने अभी यहाँ से कट नहीं किया है और एक मैंने यहाँ पे इसको इस तरह से और कर दिया है। आ, ये देखो, ये इसको भी मैंने कट नहीं किया है। जब इसकी ग्रोथ शुरू हो जाएगी तब मैं कट करूँगी। ऐसी बास्केट और मुझे बहुत सारी तैयार करनी है लेकिन टाइम ही नहीं है सबको। इसमें तो खैर नई नई पत्तियाँ आने लग गई। इसकी ये जो पत्तियाँ देख रहे हो ना आप, ये ये वाली नई पत्तियाँ आई हैं इसकी, तो इसको मैं अब कर दूँगी। लेकिन अभी इन्हें लगाना कहाँ पे है, रखना कहाँ पे है, तो मुझे टाइम नहीं मिल रहा है। इस तरह से आप भी एक एक दो दो इंच की कटिंग से या डिवाइड करके जो प्लांट डिवाइड होते हैं अपने गार्डन में हैंगिंग बास्केट तैयार कर सकते हो। और मनी प्लांट का तो आपको पता ही है कि ये एक पत्ती से भी हो जाता है, बस इसको इसके नॉड एरिया से लगाना होता है, यहाँ पे इसका नॉड एरिया होता है। और ये मतलब इस तरह से आप मनी प्लांट की भी हैंगिंग बास्केट तैयार कर सकते हो। यहाँ जो मनी प्लांट है, अभी इसमें मैंने कोई खाद वाद नहीं डाली क्योंकि इतने सारे पॉट है मेरे पास, कम से कम पाँच सौ तक के पॉट तो होंगे ही। सबको मतलब खाद डालते डालते यहाँ थकी लग जाती है। तो ये देखो, इसको भी मैंने डिवाइड किया था तो नेवले ने इसको भी नीचे गिरा दिया था। तो ये मतलब अभी इसमें मतलब कुछ वो दिख नहीं रहा है मुझे। नई नई पत्तियाँ आनी तो शुरू हो गई है। और यहाँ पे ये मेरी टर्टल वाइन है, इसको भी नेवले ने पूरा नीचे गिरा दिया था। नेवले बहुत नुकसान करते हैं यहाँ आके। तो ये जो टर्टल वाइन है, इसकी छोटी सी पत्ती भी कहीं पे गिर जाती है, एक दो इंच की पत्ती भी, तो ये अपने आप ही वहीं पे होने लग जाता है और मतलब इतना खूबसूरत लगता है। और जितने भी पौधे मैंने बताए हैं आपको हैंगिंग्स के, ये दो एक दो इंच की कटिंग से चलने वाले, इनको कोई केयर की ज़रूरत नहीं होती, बस एक बार खाद डाल दो आप, बस अपने आप ही मतलब अच्छे बढ़ते रहते हैं। बस ये है कि मतलब गर्मियाँ आ रही हैं तो आपको पानी का ध्यान तो रखना ही होगा। इसमें आप बेबी सन, ये जो बेबी सन रोज है इसे भी लगा सकते हो। आ, इसके इसमें भी पिंक फूल आते हैं बहुत सुंदर से, तो ये भी नीचे को हैंग करता है तो काफ़ी खूबसूरत लगता है, तो आप इसको भी लगा सकते हो हैंगिंग्स में। ये जो फिश टेल कैक्टस है इसे लगा सकते हो आप हैंगिंग में। आ, ये भी क्योंकि काफ़ी हैंग करता है नीचे को तो काफ़ी खूबसूरत सा लगता है। और ये भी छोटी सी कटिंग से हो जाता है। मैंने भी इसको छोटी सी कटिंग से लगाया है और मैंने आपको बताया भी था कि मेरी कटिंग्स, देखो ये फिश टेल की ये मैंने कटिंग्स लगाई थी, दो ये हो गई हैं, ये कटिंग्स हो गई है यहाँ पे। तो ये मतलब ये भी मतलब हैंगिंग बास्केट में काफ़ी खूबसूरत लगता है। और ये हमारे जो पर्सलिन होते हैं, मोसरोज होते हैं, ये तो हैंगिंग में काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। छोटी छोटी कटिंग से हो जाते हैं। और ये हो रही है मेरी टैंगल हार्ट यहाँ पे, ये देखो। अगर वो मतलब ख़राब हो गई तो मैं यहाँ से लगा लूँगी और मैंने और जगह भी लगाई हुई है। हम फायर क्रैकर्स को भी हैंगिंग में लगा सकते हैं। ये देखो आप देख ही रहे होंगे कि हैंगिंग में लगाकर ये जब नीचे को हैंग करेगा तो काफ़ी खूबसूरत लगेगा, पर मेरी चिड़िया छोड़ती नहीं है, इसलिए मैंने इसे पॉट में ही लगा दिया। देखो, और ये भी अपनी एक दो इंच की कटिंग से बहुत आराम से हो जाता है। देखो हम बहुत सारे फूल वाले पौधे भी लगा सकते हैं, जैसे डैंथस है, डैंथस को लगा सकते हैं और भी कई प्लांट्स को लगा सकते हैं। तो ऐसे तो बहुत सारे पौधे हैं लगाने के लिए। और जो ये वाला मदर ऑफ थाउजेंड है, ये भी हैंगिंग्स में काफ़ी खूबसूरत लगेगा, क्योंकि ये जो इसकी पत्तियां हैं ना, ये नीचे को ये बहुत बड़ी बड़ी हो जाती हैं और ऐसे मतलब नीचे को लटक सी जाती हैं, तो ये भी काफ़ी खूबसूरत लगेगा हैंगिंग्स में। आप इस तरह के मतलब प्लांट भी हैंगिंग में लगा सकते हैं। और ये तो आपको पता ही होगा कि इसके यहाँ पे टिप में इतने सारे बेबी प्लांट बनते हैं, उनसे आप इसे कर सकते, लगा सकते हो। या इसकी एक पत्ती भी कहीं पे आपको मिल जाए छोटी सी पत्ती, तो उससे भी ये बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए और आपके प्यार और स्नेह के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।